joshila Yash Chopra द्वारा निर्देशित 1973 की बॉलीवुड थ्रिलर फिल्म है। फिल्म में देव आनंद, हेमा मालिनी और राखी हैं। फिल्म के अधिकांश आउटडोर हिस्सों की शूटिंग दार्जिलिंग, पश्चिम बंगाल में की गई थी। ये फिल्म जेम्स हेडली चेस के उन्नीस सौ उनसठ के उपन्यास शॉक ट्रीटमेंट से काफी हद तक प्रेरित है। जेलर मनमोहन कृष्ण कठोर कारावास की सजा काट रहे दोषियों की देखभाल के लिए जिम्मेदार हैं। उनकी एक युवा, सुंदर और आकर्षक बेटी है जिसका नाम शालिनी है। शालिनी एक कवयित्री है। एक दिन अपनी कविता सुनाते समय उसकी मुलाकात एक युवक से होती है, जो अपना परिचय अमर के रूप में देता है, जो खुद भी एक कवि होता है। वे दोनों एक साथ खूबसूरत पल बिताते हैं और खुद को एक दूसरे के प्रति आकर्षित पाते हैं। शालिनी जानना चाहती है कि अमर जेल में क्यों है। उसे स्पष्ट शब्दों में बताया गया कि अमर हत्या के आरोप में जेल में है, अपने पूर्व प्रेमी सपना के भाई की हत्या के लिए। उसे ये भी पता चला कि यह सच नहीं है और वह अमर को जेल से रिहा कराने के लिए अपनी पूरी कोशिश करेगी क्योंकि वह उससे प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। बाद में अपनी रिहाई के बाद उन्होंने अपनी मां को बहुत खराब हालत में पाया। उन्होंने अपनी बहन को भी एक नाइट क्लब में नर्तकी के रूप में पाया, जहां उनके कैदी के दिनों के पुराने दोस्त मदनलाल डोगरा उनके पास आए और उनकी मदद करने का आश्वासन दिया। बाद में मदनलाल की उसके कुछ प्रतिद्वंद्वियों ने हत्या कर दी। अमर ने मदनलाल डोगरा के रूप में नौकरी करने का फैसला किया, जहां उसे दार्जिलिंग स्टेशन पर शालिनी मिलती है। अमर ठाकुर राजपाल सिंह की संपत्ति में एक संपत्ति प्रबंधक के रूप में शामिल हुए। कुछ दिनों में उसे एहसास हुआ कि ठाकुर की पत्नी अपने पति को मारने का इरादा रखती है। शालिनी बाद में ठाकुर राजपाल सिंह की बेटी बनकर आई।